नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों Bihar S S C C G L का प्रैक्टिस सेट आप सभी लोग का स्टार्ट कर दिया गया है और ये जो आपका प्रैक्टिस सेट नंबर है आपका प्रैक्टिस सेट नंबर एट है। इसके पहले का सेवन सेट आपका अपलोड कर दिया गया है। कल से आप या फिर आपका परसों से जो है आपका Edu Teria का वॉल्यूम टू आपका निकाला गया है, तो उसको भी हम जल्द ही स्टार्ट करेंगे। उससे पहले आप सभी लोग को हम बता दें कि आप सभी लोग का टारगेट बैच जो है कल से स्टार्ट हो गया है। तो देखिए कल से मैंने आपको टारगेट बैच का एक वीडियो बनाकर कल प्रोवाइड किया था, बहुत लोग इसमें जुड़ चुके हैं और कल से ये आपका टारगेट बैच स्टार्ट हो जाएगा और कल से प्रैक्टिस सेट जो है स्टार्ट हो जाएगा, यानी कल से सभी को देना जो है स्टार्ट हो जाएगा। सुबह दिया जाएगा, दोपहर में दिया जाएगा और रात आठ बजे दिया जाएगा। और इसमें करीबन पाँच सौ विद्यार्थी ही ऐड हो पाएंगे और इससे अधिक नहीं हो पाएंगे। तो अगर आपको जुड़ना है तो फटाफट जुड़ जाइए, अभी आपका सीट खाली है तो आप उसमें जुड़ सकते हैं। आपको अगर टारगेट बैच के बारे में जानकारी चाहिए तो वीडियो का जो लिंक है टारगेट बैच का, वो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको देख करके आराम से आप टारगेट बैच ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए आपके पास अधिक समय नहीं बचा है Bihar S S C C G L के लिए, तो उम्मीद है कि आप इसको देखेंगे, आराम से ग्रुप को ज्वाइन करेंगे और अपना स्कोर जो है अधिक से अधिक लाने का प्रयास करेंगे। तो आज का पहला प्रश्न क्या है देख लेते हैं। तो ये आपका सेट नंबर एट है, तो चलिए इसको शुरू करते हैं। और ये जो आपका प्रश्न स्टार्ट हो रहा है इक्यावन नंबर से स्टार्ट हो रहा है, तो हम इसको फटाफट देख लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न आपका है इक्यावन नंबर से, बोला कि पंडित शिव कुमार शर्मा किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं। जो पंडित शिव कुमार शर्मा है वो किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? तो आंसर आप सब लोग याद रखेंगे, संतूर ये बजाते हैं, यानी सी इसका उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? विश्व बैंक का मुख्यालय, तो दोस्तों इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए वाशिंगटन डी सी में देखने को मिलता है, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसका मुख्यालय अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डी सी में स्थित है। आगे प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन पर, चलिए नेक्स्ट प्रश्न आपका है, बोल रहा है तिरपन नंबर, बोला है कि पारुपल्ली कश्यप निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? देखिए पारुपल्ली के बारे में आप सब लोग याद रखेंगे, यह आपका हो जाएगा ऑप्शन बी बैडमिंटन से। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व में सबसे तेज स्टॉक एक्सचेंज जो है कौन सा है? स्टॉक एक्सचेंज, दोस्तों इसका उत्तर आपका हो जाएगा option C Bombay stock exchange हो जाएगा, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बोला है कि बेसल बेसल सम्मेलन निम्नलिखित पर्यावरणीय पर्यावरणीय खतरों में से किससे संबंधित है? तो ये आपको देखने को मिलता है ऑप्शन बी खतरनाक अपशिष्ट पदार्थों के सीमा पार स्थानांतरण, नियंत्रण और इन पदार्थों के निपटान से, यानी ऑप्शन आपका जो बी है सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में सूती कपड़ा उद्योग जो है मौजूद नहीं है? तो पूछ रहा है मौजूद नहीं है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी गुरुग्राम। क्या हो जाएगा? गुरुग्राम। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी गुरुग्राम। आगे प्रश्न है, बोल रहा है संतावन नंबर कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए निम्नलिखित में से किससे किसके बारे में संबंधित है?
तो देखिए आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, नागालैंड राज्य के संबंध में ये आपका विशेष उपबंध बताता है जो कि तीन सौ इकहत्तर ए। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट ये आपका प्रश्न यहाँ से बन जाता है। आगे प्रश्न है, किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि का विचार यहाँ पे दिया था? तो ये आपका दिए थे कौन? गुरु अंगद अंगद देव, यानी ऑप्शन ए गुरु अंगद देव जो ये दूसरे सिख गुरु थे और इनका प्रारंभिक नाम क्या था? लहना इनका प्रारंभिक नाम था। निम्नलिखित में से कौन प्रधानता की तालिका में सर्वोच्च स्थान रखता है? सर्वोच्च स्थान, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, पूर्व राष्ट्रपति रखते हैं, यानी ऑप्शन आपका डी सही उत्तर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है कि मदर टेरेसा को किस वर्ष में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो सम्मानित यहाँ पे किया गया था, यह आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ अस्सी, वर्ष उन्नीस सौ अस्सी। नेक्स्ट प्रश्न है कि जयप्रकाश जयप्रकाश जल से जयप्रकाश माफ कीजिएगा फिर से पढ़ लेते हैं। जब प्रकाश जल से ऑलिव आयल में गुजरती है तो किरण डैश होता है। तो देखिए ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, अभिलंब की ओर मुड़ेगी, यानी बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि बर्फ बर्फ क्यूबों को लकड़ी का बुरादा से ढका जाता है, ऐसा क्यों, ऐसा किस लिए ढका जाता है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, लकड़ी का बुरादा के साथ इसमें सफ, इसमें फंसी हुई वायु के साथ एक ऊष्मा कुचालक की तरह व्यवहार करता है तथा ऊष्मा को बाहर निकलने से तथा बर्फ को पिघलने से रोकता है। तो आंसर आपका ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पाचन के दौरान मुक्त गैस्ट्रिक रस का पी एच मान कितना होता है? तो इसका जो पी एच मान होता है आपका सात से कम होता है, यानी ऑप्शन आपका तिरसठ का सी हो जाएगा। आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन जो होता है आपका नहीं होता है। आगे प्रश्न है कि निम्न निम्न सम इलेक्ट्रॉनिक्स श्रेणी पर विचार करके बताना है। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा option A, option A. Next प्रश्न है कि छोटी माता अथवा स्मॉल पॉक्स उत्पन्न होता है किससे? देखिए स्मॉल पॉक्स जो है ये आपको देखने को मिलता है किससे? तो विषाणु से यानी वायरस से ये आपका फैलता है। डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, और ये सभी आपका जैसे आपका यहाँ पे बात करेंगे हम, एड्स जो होता है ये आपका एच I we से होता है, डेंगू ज्वर आपको अर्बो वायरस से होता है, पोलियो आपको पोलियो वायरस से होता है। इस प्रकार से आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। विश्राम की अवस्था में एक व्यक्ति की सामान्यतः औसत श्वसन जो आपका होता है दर कितना होता है, श्वसन दर?
तो ये आपका होता है बारह से बीस। कितना होता है? बारह से बीस। एक सहसंयोजक बंध किसके मध्य संभव है? तो किसके मध्य संभव है? तो समान तथा असमान परंपराओं के मध्य, यानी ऑप्शन आपका बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़सठ नंबर बोला कि मृदा बनी होती है किसकी? देखिए जो आपका मृदा बना होता है दोस्तों, खनिज प्लस कार्बनिक पदार्थ प्लस वायु प्लस जल की ये बना होता है। तो ए इसका सही उत्तर आप कर सकते हैं। आगे प्रश्न है कि अम्ल वर्षा उन स्थानों पर होती है जहां पर, अम्ल वर्षा उस स्थानों पर होती है जहां पर बड़े उद्योग हैं एवं वायुमंडल एस ओ टू से प्रदूषित होते हैं, यानी उत्तर आपका डी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। बोल रहा है कि सरल लोलक एक दोलन पूरा करने में जितना समय लगाता है उसे सरल लोलक का क्या कहते हैं? तो उसे हम फाइनली कहते हैं आवर्तकाल कहते हैं। क्या कहते हैं? आवर्तकाल। निम्न में से कौन सा ऑक्साइड उभयधर्मी है? तो कौन सा ऑक्साइड जो आपका उभयधर्मी है? तो S N O two, S N O two यानी ऑप्शन बी। घर्षण बल दो गतिशील सतहों के मध्य डैश के कारण जो है होता है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी खुरदरेपन हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे। ऊर्ध्वपातन वह प्रक्रिया है जिसमें ठोस, ऊर्ध्वपातन वह प्रक्रिया है जिसमें ठोस सीधे वाष्प अवस्था में परिवर्तित होता है, बी इसका उत्तर हो जाएगा। पाचक नलिका में पाचन, पाचक नलिका में पाचन है क्या? तो ये आपका हो जाएगा अपूर्ण है। क्या है? अपूर्ण, यानी ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। एक विद्युत अपघटय होता है, एक विद्युत अपघटय होता है तो एक द्रव्य जो विद्युत का चालक करता है, यानी ए जो है इसका पचहत्तर का आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अपमार्जक जल का पृष्ठ तनाव क्या है? देखिए अपमार्जक पृष्ठ पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन डी हो जाएगा कम करता है, याद रखेंगे डी सही आंसर हो जाएगा। ध्वनि का तारत्व निर्भर करता है किस पे? देखिए जो आपका ध्वनि का तारत्व है आपको याद ही होगा, ये आपका आवृत्ति पर निर्भर होता है, यानी बी इसका सही आंसर हो जाएगा। एक ऊंट एक घोड़े की तुलना में रेगिस्तान में बहुत आसानी से दौड़ सकता है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पैर जो है इसके बड़े होते हैं, और ऑप्शन आपका सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, बोला कि संदूषित जल रोग है कौन सा है? यानी जल से जो आपका दूषित रोग पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा गैस्ट्रो एंटेराइटिस हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम आपका देख लेते हैं अस्सी नंबर। अस्सी नंबर आपका बोल रहा है कि पादप की स्वस्थ वृद्धि के लिए सबसे अच्छी मृदा कौन सी है? देखिए सबसे अच्छी जो आपका मृदा है यह आपका हो जाएगा ऑप्शन ए दोमट। क्या हो जाएगा? दोमट।
नेक्स्ट प्रश्न है कि जलोढ़ मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है असत्य है। तो जलोढ़ मिट्टी के बारे में पूछ रहा है, तो आप वैसे आपने आंसर किया होगा यह सब्जियां और फल उगाने के लिए उपयुक्त नहीं है, जो कि ये गलत बोल रहा है। देखिए यह उत्तरी भारत के डेल्टा क्षेत्रों के अधिकांश भागों में पाया जाता है, जो कि सही है। यह मिट्टी और रेत का मिश्रण होता है, ये भी सही है। यह पोषक तत्वों से भरपूर होता है, तो ये भी आपका पॉइंट जो है सही है। जलोढ़ मृदा मूलतः हिमालय से निकलने वाली नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों के निक्षेपों से या सागर द्वारा पीछे हटने से उपरांत छोड़े गए गाद से बना होता है। आगे है कि बहाई मंदिर जो है आपका कहाँ पर स्थित है, तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन बी नई दिल्ली में। वर्ष दो हज़ार इक्कीस के इकतीसवें सरस्वती सम्मान के लिए किसे चुना गया है? देखिए दोस्तों, आप सभी लोगों से एक बार फिर मैं बोलूँगा कि टारगेट बैच में अगर आपको जुड़ना चाहते हैं तो आप जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि दिन पर दिन बहुत लोग जुड़ रहे हैं, तो सीटों की संख्या है जो मैंने पाँच सौ आपसे बोला था वो आपका भर रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर आप नहीं जुड़ पाएंगे तो आपको ही बेनिफिट नहीं मिल पाएगा, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे दस प्रैक्टिस सेट जो आपका नया नया मार्केट में आया हुआ है सभी मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ मात्र एक सौ उनचास में। तो आप देख लीजिए कि आप एक किताब मार्केट में खरीदने जाएंगे तो आपको डेढ़ सौ से दो सौ या फिर सौ रुपये पड़ता है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे दस प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो कहीं ना कहीं आपको ही फ़ायदा है। आगे आप समझिएगा कि आपको किस तरीके से आपको क्या करना है। तो इसका जो सही आंसर है आपका तिरासी का, ये आपका हो जाएगा option C, professor Ramdaras Mishra हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय मृदा संस्थान के बारे में पूछ रहा है, तो मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित है। सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान की जो स्थापना है यह आपका उन्नीस सौ अट्ठासी में भोपाल में किया गया था। भारत ने उन्नीस सौ चौहत्तर और उन्नीस सौ छिहत्तर में किए गए समझौते के अंतर्गत श्रीलंका को डैश द्वीप का स्वामित्व जो है कर दिया है। तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी जो है आपका यहाँ पे कचविथु जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। बोल रहा है कि निम्नलिखित में से तीन विकल्पों भारत में प्रचलित प्रकार के प्रचलित प्रकार के म्यूचुअल फंड का सही वर्णन करते हैं, विषम विकल्प ज्ञात करके बताएं। इनमें से आपका कौन सा अलग है यही आपका पूछ रहा है। तो देखिए ये आपका हो जाएगा साठ कैप फंड्स जो है ये आपका अलग है, तो आप इसको याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन भारत के पूर्व प्रधानमंत्री हैं जो लोकसभा के सदस्य नहीं थे? तो लोकसभा के सदस्य नहीं थे तो मनमोहन सिंह जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। राज्यसभा से सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री बने रहने का रिकॉर्ड जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह के नाम पर ही है, तो आप अच्छे से याद रखेंगे।
निम्नलिखित में से किसने भारत के वित्त मंत्री के रूप में कार्य जो है आपका नहीं किया है? तो यहाँ पूछ रहा है कार्य नहीं किया है, तो आपका हो जाएगा लाल कृष्ण आडवाणी। बाकी यशवंत सिन्हा ने किया है, पी चिदम्बरम ने किया है और जसवंत सिन्हा ने जसवंत सिंह ने भी यहाँ पे किया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन दूसरी बार भारत के प्रधानमंत्री बने थे? तो यहाँ पे पूछ रहा है कि दूसरी बार, तो ये आपका हो जाएगा option A I K Gujral, I K Gujral यानी ऑप्शन ए। डैश का मुख्यालय वियना ऑस्ट्रिया में स्थित है। जो आपका डैश का मुख्यालय है वियना, यह आपका ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। यह कौन सा है दोस्तों? तो देखिए ये आपको देखने को मिलता है पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन, यानी ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। वही हम बात करेंगे कि ओपेक का जो स्थापना है यह आपका उन्नीस सौ साठ में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में सफ़ेद पट्टी के केंद्र में स्थित अशोक के चक्र क्या दर्शाता है? जो आपका अशोक का चक्र है वो आपका क्या दर्शाता है? तो ये आपका धर्म को दर्शाता है, यानी ऑप्शन आपका जो है सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे प्रश्न हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बानवे देख लेते हैं। यह आपका बोला है कि अलेक्जेंडर रीड और थॉमस मुनरो के शासनकाल के दौरान डैश व्यवस्था को धीरे धीरे संपूर्ण दक्षिण भारत में विस्तारित किया गया था। तो ये जो आपका विस्तारित किया गया था ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी रैयतवाड़ी, याद रखेंगे रैयतवाड़ी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, बोल रहा है क्वेश्चन नंबर तिरानवे नंबर कि यदि किसी संपत्ति को उसके मूल्य में किसी प्रकार की हानि के बिना बेचना या नगद में परिवर्तित करना सरल हो तो उसे क्या कहा जाता है? तो फाइनली उसको हम क्या कहते हैं? तो आप सभी लोग याद रखेंगे, इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी तरल आस्ति हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत से संबंधित नहीं था? देखिए दिल्ली सल्तनत से जो आपका संबंधित नहीं था यह आपका हो जाएगा मोहम्मद गौरी, यानी ऑप्शन ए। देखिए सर्वप्रथम बारहवीं शताब्दी के मध्य गौरी वंश का उदय हुआ था। मोहम्मद गौरी ने ग्यारह सौ पचहत्तर में भारत पर आक्रमण करने की शुरुआत की और मुल्तान का आक्रमण मुल्तान पर आक्रमण किया था। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। आगे के क्षेत्र का उसी यानी इस क्षेत्र का उसी क्षेत्र से संबंधित कला से संबंध पारंपरिक रंगमंच स्वरूप का मिलान करके आपको बताना है। तो हम क्वेश्चन नंबर पचानवे का सही उत्तर क्या है देख लेते हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर है आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, जो आपका यहाँ पे दिया गया है यात्रा जो है आपका हो जाएगा जी में पश्चिम बंगाल, और जो आपका बी दिया गया है यक्षगान करगा कर्नाटक, तो ये आपको देखने को मिलता है कर्नाटक। भवाई यानी सी जो है आपका हो जाएगा गुजरात में, और भांड पाथर जो है ये आपको हो जाएगा कश्मीर। तो आप याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न हम देखेंगे, जनगणना अधिकारियों के कर्तव्यों एवं जिम्मेदारियों के साथ साथ जनगणना आयोजित करने की योजना प्रदान करने के लिए भारत में जनगणना अधिनियम किस वर्ष जो है अधिनियमित किया गया था? तो ये किया गया था वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में, वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में। निम्नलिखित में से किस कानून का मुख्य उद्देश्य भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन प्रबंधन में बदलाव लाया था? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी विनियमन अधिनियम उन्नीस अठारह सौ सॉरी माफ कीजिएगा विनियमन अधिनियम सत्रह सौ तिहत्तर, यानी ऑप्शन डी। भारत के नीति आयोग का अध्यक्ष जो है कौन होता है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, ये प्रधानमंत्री ही होता है। शिमला तिब्बत और भारत ने शिमला समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए जिसने पूर्वी क्षेत्र में तिब्बत को भारत से अलग करने वाली मैकमोहन रेखा को जन्म दिया है? तो ये आपका हो जाएगा वर्ष उन्नीस सौ चौदह में, वर्ष उन्नीस सौ चौदह। सफ़ेद संगमरमर से बने विशाल मकबरे ताजमहल को किस वर्ष जो है यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थलों में शामिल किया गया था? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ तिरासी में। ग्राम पंचायत अधिनियम के अनुसार मुखिया को किस प्रकार पारित अविश्वास प्रस्ताव द्वारा अपने पद से हटाया जा सकता है? तो यह आपका हो जाएगा साधारण बहुमत हो जाएगा, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ दो नंबर बोल रहा है कि रेपो रेट कौन सी सरकारी एजेंसी जो है तय करती है? रेपो रेट, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए भारतीय रिजर्व बैंक हो जाएगा, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। वर्ष दो हज़ार बीस के लिए B B C Indian sports women of the year award जो है किसे दिया गया है? तो ये अवार्ड दोस्तों आपका हो जाएगा ऑप्शन डी कोनेरू हम्पी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस चोल सम्राट ने वर्ष दो हज़ार दस सॉरी वर्ष एक हज़ार दस ईस्वी में चोल राजधानी तंजावुर में स्थित प्रख्यात बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण जो है करवाया था किसने? तो यह आपका करवाया गया था राजराज चोल प्रथम, यानी ऑप्शन बी। आगे प्रश्न है, बोला कि पंचायत सचिव किस संस्था का सचिव होता है? जो आपका पंचायत सचिव होता है किस संस्था का सचिव होता है? तो आप याद रखेंगे ग्राम पंचायत का, ग्राम पंचायत का। आगे प्रश्न है, बोला कि ऋण लेने के लिए साहूकार के पास गारंटी के रूप में रखी गई चीज को निम्नलिखित में से किसके रूप में जाना जाता है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी संपार्श्विक हो जाएगा, आप ये याद रखेंगे। वित्तीय समावेश क्या है? तो वित्तीय समावेश जो है वित्तीय समायोजन सभी वर्गों के बीच है, यानी ऑप्शन जो है आपका सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस जनजातीय ने मुगल शासकों को सत्रह बार हराया है? देखिए मुगल शासकों को सत्रह बार हराया है, यह आपका हो जाएगा ऑप्शन ए अहोम जनजातीय, याद रखेंगे अहोम जनजातीय। भारत में राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय पर रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के द्वारा जो है प्रकाशित की जाती है?
तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्य कार्यान्वयन मंत्रालय हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो है कब पारित किया गया था? देखिए राज्य पुनर्गठन जो आपका अधिनियम है ये आपका पारित किया गया था, याद रखेंगे, अगस्त उन्नीस सौ छप्पन में, अगस्त उन्नीस सौ छप्पन। टोक्यो मैराथन दो हज़ार बाईस के पुरुष इलीट वर्ग का खिताब जो है किसने जीता है? तो ये आपका हो जाएगा इलियुट किपचोगे जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अर्थशास्त्र से संदर्भ में यू एन डी पी का अर्थ क्या है? तो देखिए यू एन डी पी का हो जाएगा यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अब आते हैं एक सौ तिरपन नंबर पे, बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय निर्वाचन आयोग का अधिकारी नहीं है? तो इसमें पूछ रहा है अधिकारी नहीं है, तो यहाँ पर माफ़ कीजिएगा अधिकार नहीं है, ये आपका प्रश्न पूछ रहा है। तो इसका उत्तर जो है ए हो जाएगा, यह सीधे ग्राम सभा के चुनावों का आयोजन करता है, जो कि ये गलत है। जो सही है उसको देख लेते हैं। यह लोकसभा, राज्यसभा और राज्य के चुनाव का आयोजन करता है, जो कि सही है। यह स्थायी संगठन है। यह संवैधानिक रूप से स्वतंत्र निकाय है, तो आप इस पॉइंट को याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी चोटी पूर्वांचल की पहाड़ियों या पूर्वी हिमालय की नहीं है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, हिमाद्री पर्वत श्रेणी हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा पंचायती राज्य का स्तर नहीं है? देखिए पंचायती राज्य का स्तर नहीं है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी राष्ट्रीय स्तर। क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय स्तर जो है ये आपका नहीं है। बाकी ब्लॉक स्तर सही है, ग्राम स्तर सही है और जिला स्तर भी आपका सही है। निम्नलिखित में से कौन सी जून उन्नीस सौ संतानवे में भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक प्रकार की सार्वजनिक वितरण प्रणाली है? देखिए सार्वजनिक के बारे में पूछ रहा है, तो इसका सही उत्तर जो है आपका हो जाएगा ऑप्शन सी लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली हो जाएगा, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। गर्मियों के महीने महीने के दौरान प्रायद्वीपीय भारत में लगभग लगभग डैश पर उष्ण उपोष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट धारा नामक पूर्वी जेट धारा प्रभावित होती है। तो इसका उत्तर क्या होगा बताइएगा? चौदह डिग्री उत्तर हो जाएगा, बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय संविधान के अनुसार निम्न में से किस स्वतंत्रता के स्वतंत्रता के अधिनियम में शामिल नहीं किया गया है? तो ये आपका शामिल नहीं किया गया है गुलाम रखने की स्वतंत्रता। बाकी देश के किसी भी हिस्से में निवास करने की स्वतंत्रता है, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, पूर्व शांतिपूर्ण सम्मेलन एवं संघ बनाने की स्वतंत्रता है। आगे है कि टार्नेडो बहुत प्रबल उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो उठते हैं जो उठते हैं कैरिबियन सागर में। क्या हो जाएगा? कैरिबियन, यानी ऑप्शन ए।
अजंता की गुफाएं कहाँ पर स्थित है? देखिए अजंता की गुफाएं की बात करेंगे तो ये आपको हो जाएगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र, इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से किस स्थान पर पवन ऊर्जा जो है फॉर्म फार्म नहीं है? पवन ऊर्जा जो है आपका फार्म नहीं है, तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी दिल्ली। चलिए नेक्स्ट आपका यहाँ पे सब मैथ्स का क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, तो इसको हम आगे का देख लेते हैं। आगे आपका कहाँ पे gk जीएस दिया हुआ है, आगे आपका यहाँ पे दिया हुआ है आपका एक सौ चौवालीस नंबर से, इसको भी हम देख लेते हैं। बोला है कि आँख के निम्नलिखित में से किस भाग में मांसपेशी मांसपेशियाँ होती हैं। देखिए मांसपेशियों के बारे में पूछ रहा है एक सौ चौवालीस नंबर, तो इसका देखिए जो सही आंसर है आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी परितालिका हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। आगे प्रश्न है कि डोलोमाइट डैश का एक अयस्क है। देखिए डोलोमाइट आपको याद ही होगा, यह आपका मैग्नीशियम का एक अयस्क है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पुष्पों का कौन सा भाग बीज का निर्माण करता है? तो बीज का जो आपका निर्माण करता है आपका बीजांड हो जाएगा, यानी ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं कि मुख में पी एच का मान पाँच दशमलव पाँच कम होने पर हमारे मुख में कौन सा पदार्थ संचारित यानी संचारित यानी होने लगता है और दंत क्षय का कारण बन जाता है? तो देखिए आप याद रखेंगे कैल्शियम हाइड्रो हाइड्रोक्सी एपेटाइट हो जाएगा, यानी ऑप्शन आपका डी सही उत्तर हो जाएगा। लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त हो जाती हैं, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए सुस्त हो जाती हैं कि लोलक की जो लंबाई है बढ़ जाती है, यानी ऑप्शन सी। ये सब आपका रीजनिंग का प्रश्न है, तो आप इसको आराम से बनाइएगा। टारगेट बैच में जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि धीरे धीरे आपका टारगेट बैच में फुल हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आप जुड़ नहीं पाएंगे। तो टाइम रहते जुड़ जाइए, सभी आपको सेट मिलेगा, कल से तो स्टार्ट हो ही जाएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही।